आपके kitchen और Cooking से रिलेटेड कामों को बहुत ही आसान बनाने के लिए और आपके खाने को सुपर टेस्टी बनाने के लिए आपके साथ कुछ ऐसे useful kitchen tips and tricks share कर रही हूँ जो आपके बहुत ही काम आने वाले हैं। टिप नंबर वन, ये टिप है मेरी हरे धनिए की चटनी के बारे में। देखिए, ये मैंने मिक्सी के जार में थोड़ा सा हरा धनिया डाला है, दो हरी मिर्च कट करके डाली है, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा मैंने इसमें जीरा डाला है। और अब आपको क्या करना है, इसमें डाल देना है नींबू का रस। आपको इसमें आमचूर नहीं डालना है, अच्छे कलर के लिए, अच्छे टेस्ट के लिए इसमें नींबू का रस डालें। अब ये जो आपकी चटनी है, इसका कलर एकदम रेस्टोरेंट जैसी लाइट ग्रीन चटनी का आए तो इसके लिए आप क्या करें, इसमें डाल दें एक चम्मच सफ़ेद तिल। हाँ जी, आपने सही सुना, आपको इसमें सफ़ेद तिल डालने हैं और इसमें आपको डालनी है दो आइस क्यूब्स। आपको इसमें सादा पानी नहीं डालना, या तो फ्रिज का ठंडा पानी डालें या आइस क्यूब्स डालें। अब ये चटनी आप पीस कर तैयार कर लीजिए। ये आइस क्यूब्स और सफ़ेद तिल डालने से आपकी चटनी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लाइट ग्रीन कलर की बनके तैयार होगी। सफ़ेद तिल डालने से धनिए की चटनी गाढ़ी बनती है, इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है और इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। तो एक बार इस तरीके से ये धनिए की चटनी ज़रूर बनाएं। टिप नंबर टू, ये टिप है मेरी छोलों के बारे में। छोले तो अक्सर हम सभी अपने घर में बनाते हैं, लेकिन छोलों को सुपर टेस्टी बनाने के लिए आपको इसमें क्या ऐड करना है वो टिप आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर छोलों को जब आप बनाएं तो आपको क्या करना है, आपको लेना है अनारदाना। ये अनारदाना आपको इजीली मार्केट में किराना स्टोर पर मिल जाएंगे। आपको इन्हें छोले में कैसे इस्तेमाल करना है वो बताती हूँ। देखिए, जब आप मिक्सी के जार में प्याज, अदरक, लहसुन डालकर पीसते हैं ना, तो उसी समय प्याज के साथ इन्हें भी पीस लेना। और फिर जैसे आप तेल में प्याज का पेस्ट भूनते हैं तो ये अदरक, लहसुन, प्याज और अनारदाना का पेस्ट भुन जाएगा और फिर टमाटर प्यूरी डाल देना, वो भी भुन जाएगी। फिर जैसे आप छोले तैयार करते हैं ना मसाले डाल के, वो छोले आप तैयार कर लेना। और ये देखिए, अनारदाना से ये जो छोले हैं इनका कलर बहुत अच्छा आ जाएगा और बहुत ही बढ़िया टेस्ट भी आएगा। और जब छोले पूरी तरीके से बन जाए तब आपको क्या करना है, गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद एक चम्मच छोलों में घी डालना है और एक चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी को इस तरह हाथों से क्रश करके डालना है। अब इसे छोले में मिक्स कर दें। तो आपको छोले बनाते समय क्या करना है, प्याज के साथ अनारदाना पीस कर डालना है, कसूरी मेथी डालनी है छोले बनने के बाद और घी डालना है। एकदम हलवाई जैसे टेस्टी छोले तैयार हो जाएंगे। टिप नंबर थ्री, ये टिप है मेरी ड्राई फ्रूट्स के बारे में। अक्सर जब हम लोग अपने घर में ड्राई फ्रूट्स स्टोर करते हैं तो ये थोड़े ही दिन बाद ख़राब होने लगते हैं, इनमें एली लग जाती है, इनमें कीड़े लग जाते हैं। तो ड्राई फ्रूट्स को ख़राब होने से बचाने के लिए सबसे पहले टिप तो यही है कि आप इन्हें एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करें और फ्रिज में रखें, इससे ये बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हमारे फ्रिज में इतना स्पेस नहीं होता है कि हम इस तरह सारी चीज़ें फ्रिज में रख सकें। तो ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना है, आपको लेनी है चीनी। ये मैंने एक चम्मच चीनी ली है। जो भी आपके ड्राई फ्रूट्स हैं उनमें आपको चीनी डाल देनी है। तो ये देखिए, ड्राई फ्रूट्स के डिब्बे में मैंने एक एक चम्मच चीनी डाल दी।
इस चीनी को हम मिक्स कर देंगे। ये देखिए, ड्राई फ्रूट्स में हमने चीनी मिक्स कर दी और बस अब हम क्या करेंगे, ये जो डब्बे हैं इनका ढक्कन बंद कर देंगे। अब आप इन ड्राई फ्रूट्स को बाहर भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। इन्हें आपको फ्रिज में रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो अगर आपके फ्रिज में भी स्पेस नहीं है और आप ड्राई फ्रूट्स स्टोर कर रहे हैं तो इस तरीके से चीनी डालकर रखें, आपके ड्राई फ्रूट्स बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाले। तो ये टिप बहुत ही काम की है। टिप नंबर फोर, इस टिप में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ढाबा स्टाइल चटनी की रेसिपी, जो आसानी से बन जाती है और खाने में सुपर टेस्टी होती है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें दो टमाटर, दो हरी मिर्च और लहसुन चाहिए। इन्हें पहले मैंने अच्छे तरीके से धो लिया है और पोंछ लिया है। हम यहाँ पर ये जो टमाटर और हरी मिर्च है इन्हें रोस्ट करेंगे। तो इसके लिए आप क्या करें, इनके ऊपर थोड़ा-थोड़ा ऑयल लगा लें। ऑयल लगाने से क्या होता है, जब भी आप किसी चीज़ को रोस्ट कर रहे हैं तो रोस्ट करने के बाद उसका छिलका इजीली निकल जाता है। तो ये टिप भी आपके बहुत ही काम आने वाली है, चाहे वो बैगन हो, टमाटर हो या हरी मिर्च हो। रोस्ट करने से पहले थोड़ा सा ऑयल लगा लें। अब टमाटर के ऊपर का थोड़ा सा हिस्सा निकाल दिया है और इस तरीके से टमाटर के ऊपर वाली स्किन में मैंने कट लगा लिए हैं। इस तरीके से क्या होगा कि जब हम टमाटर को रोस्ट करने के बाद छीलेंगे तो छिलका बहुत ही ईजिली निकल जाएगा। तो इस तरह मैंने ये कट लगा लिए और अब हम इन्हें रोस्ट करेंगे। तो ये देखिए, टमाटर को मैंने एक फॉक में लगाया है ताकि से जब हम इसे रोस्ट कर रहे हैं तो हमारा हाथ ना जले। देखिए, अगर आप डायरेक्ट इन्हें इस तरह गैस पे रोस्ट कर रहे हैं तो एक फॉक में लगाकर इस तरह रोस्ट कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से ये भुन जाते हैं इस तरह। टमाटर को इस तरह फॉक में लगाने के बाद आप आसानी से घुमा घुमा कर सभी तरफ से भून सकते हैं। ये देखिए, ये टमाटर भुन चुका है तो इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। और अब आपको बताती हूँ कि जाली पर आप इन्हें कैसे रोस्ट करें। ये देखिए, गैस पर मैंने एक जाली रखी, ये टमाटर रख दिया, ये लहसुन रख दिया और साथ में ये दो हरी मिर्च रख दी और इन्हें भी हम भून लेते हैं। तो यहाँ पर आप इन्हें घुमा घुमा कर अच्छी तरीके से सभी तरफ से भून लीजिए। जब हम टमाटर, लहसुन, हरी मिर्च को भून कर ये चटनी बनाएंगे तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। आप ढाबा में जाकर अक्सर ये चटनी खाते हैं, लेकिन घर पर ही इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो यहाँ पर ये देखिए, हरी मिर्च बहुत ही अच्छे तरीके से रोस्ट हो चुकी है और जो लहसुन है वो भी अच्छे से रोस्ट हो चुका है। और इस टमाटर को भी हम इस तरीके से घुमा घुमा कर रोस्ट कर रहे हैं। और जो चीज़ें रोस्ट होती जाएंगी उन्हें हम अलग प्लेट में निकालते जाएंगे। तो ये हमारा लहसुन रोस्ट हो चुका है, इसे हटा दिया है और हरी मिर्च भी हमारी भुन चुकी हैं तो इन्हें भी हम निकाल लेते हैं। और ये हमारा टमाटर बचा है, इसे हम रोस्ट कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये भी भुन के तैयार हो गया है, तो इसे भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं। अब इन सभी चीज़ों को आप थोड़ा सा ठंडा होने दें और जब ये ठंडा हो जाए तो इनका छिलका हटा दें। ये देखिए, बहुत ही आसानी से ये छिलका हट जाएगा क्योंकि हमने इनके ऊपर तेल भी लगाया है और इनमें कट भी लगा लिए थे, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। ये देखिए, बहुत ही आसानी से हट गया। अब इसी तरीके से हम दूसरे टमाटर का छिलका भी निकाल देंगे। ये देखिए, अगर आप भी इसी तरीके से टमाटर रोस्ट करेंगे तो आपको भी इनका स्किन निकालने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और अब ये जो हरी मिर्च है इनकी ऊपर की स्किन भी हम हटा देंगे, बहुत ही आसानी से ये हट जाएगी। ये देखिए इस तरीके से। और दोनों हरी मिर्च इसी तरीके से तैयार करके अलग रख लेंगे।
तो यहाँ पर दोनों हरी मिर्च मैंने तैयार कर ली और अब बारी आती है लहसुन की। ये जो लहसुन है इसको हम खोल लेते हैं इस तरीके से और ये जो लहसुन की कलियाँ हैं इन्हें हम छील लेंगे। ये सारा लहसुन तो मैं चटनी में इस्तेमाल नहीं करूँगी, आधा लहसुन मैंने लिया है, आधा अलग रख दिया है, उसे आप किसी भी सब्ज़ी दाल वगैरह में इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो लहसुन है इसे इस तरीके से हम छील लेंगे। ये जो भुना हुआ लहसुन है बहुत ही जल्दी छिल जाता है। अब हमने सारी चीज़ें तैयार कर ली। अब ये जो मिर्च हैं इनके ये डंठल निकाल देते हैं और अब टमाटर को आप रफली इस तरीके से कट कर लीजिए। और अब आपको खलबट्टे का मूसल लेना है और इस तरीके से सभी चीज़ों को आपको मैश कर लेना है। आपको इसे मिक्सी के जार में डालकर नहीं पीसना है, वरना ये बहुत बारीक हो जाएगा और चटनी का असली टेस्ट ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पर इसी तरीके से सभी चीज़ों को मैश करें। आप चाहें तो मैशर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमने सभी चीज़ों को मैश कर लिया है तो अब इसमें जा रहे हैं मसाले। तो सबसे पहले डालें स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच इसमें जा रहा है जीरा पाउडर और ये इसमें जा रहा है टू टेबल स्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब इसमें जा रही है एक प्याज, एक बड़े साइज़ की प्याज को बारीक कट करके इसमें डाला है। सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा कम होता है और इससे कलर बहुत ही अच्छा आ जाता है। अगर आप लाल मिर्च पाउडर नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं, क्योंकि हम इसमें हरी मिर्च पहले ही डाल चुके हैं। अब इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर दें। अब ये सुपर टेस्टी ढाबा स्टाइल चटनी हो चुकी है बनकर तैयार। इसे आप पूरी पराठे चपाती किसी के भी साथ खा सकते हैं। इस चटनी को आप अपने घर ज़रूर बनाएं। आपको कौन सा टिप ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।